नमस्कार दोस्तों, मैं आपका गाइड OJAANK और आज हम बात करेंगे भारत ने जिस तरह से एशियन गेम में ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है, स्पेशली महिला क्रिकेट टीम ने जिस तरह से श्रीलंका को हराकर एक ज़बरदस्त अपना काम किया है और Asia कप में स्वर्ण पदक जीता है। साथ ही साथ हमारे शूटर्स ने बहुत अच्छा काम किया है। एथलीट में नो डाउट हम बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो देश के सभी देशवासियों की तरफ से इन जो खिलाड़ी हैं जिन्होंने रात दिन परिश्रम किया, जिन्होंने बहुत अच्छा किया और जो अच्छा करने वाले हैं, उन सभी को देश के वासियों की तरफ से बहुत बहुत बधाई। अब हम थोड़ा सा दूसरे हिस्से पे बात करते हैं कि कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री ने कहा कि अब जो खेलेगा वही जीतेगा। इसका क्या मतलब है और राष्ट्र में क्या बदलाव आ रहे हैं, ये समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं इस चीज़ को समझने की कि ये चीज़ क्या है और ये कैसे काम करती है। तो दोस्तों, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें समझना चाहिए वो ये हमारे सामने निकल कर आता है कि आज की डेट में गेम diplomacy एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है। आज चूंकि दुनिया, अगर हम बात करें सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, यूनाइटेड नेशंस के आने के बाद या तमाम तरह के ट्रीटी के बाद, हम डायरेक्टली अब कोई भी देश जो है, अगर देखा जाए पिछले कई सालों से, तो एक दूसरे के साथ एक लॉन्ग टर्म या मल्टी फेसेट वॉर में इन्वॉल्व नहीं हुआ है। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और उस केस में हमने ये नोटिस किया है कि जो है देश अवॉइड करते हैं इस चीज़ को कि भाई कोई मल्टी फेस वॉर हो या कुछ इस तरह की चीज़ हो। तो दुनिया में अपनी पावर बढ़ाने के कई माध्यम, जिसमें एक सबसे बड़ा माध्यम निकल कर आया जो चीन का मॉडल या एशियन टाइगर्स का मॉडल रहा, और वो मॉडल रहा इकोनॉमिक ग्रोथ करना, यानी इकोनॉमी के माध्यम से ट्रेड वॉर को जन्म देना, अपनी सुप्रीमेसी को स्टैब्लिश करना, ये दिखाना कि अरे हमारे अंदर बहुत दम है, तुम हमारे ऊपर डिपेंडेंट हो। तो इसको हम लोग ट्रेड वॉर के रूप में लेते हैं। अब यानी जो दुनिया की लड़ाई की तकनीकें हैं वो बदल गई हैं। अब डायरेक्टली कोई भी देश किसी दूसरे देश के साथ अगर अपनी सुप्रीमेसी, अपनी पावर स्टैब्लिश करना चाहता है तो वो डायरेक्टली लड़ाई नहीं लड़ रहा है। दूसरा तरीका हो गया जिसमें हम लोग बात करते हैं कल्चरल सुप्रीमेसी, अपने कल्चर, अपने रीति रिवाज, अपनी परंपराओं को पूरी दुनिया को बताना। इसके बियॉन्ड अगर हम आगे जाते हैं तो एक नया डायमेंशन निकल कर आया और वो है स्पेस वॉर, यानी स्पेस की चीज़ों को लेकर बातचीत करना। अब इसी बीच में किसी देश की जो सॉफ्ट पावर है, स्पेशली ये जो सारी स्ट्रैटेजी होती है वो सॉफ्ट पावर्स की होती है, यानी किस तरह से आप पूरी दुनिया को एक रास्ता दे सकते हैं, पूरी दुनिया में अपनी पावर को दिखा सकते हैं। उसमें जो एक सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट निकल कर आया वो है गेम diplomacy, यानी जब आप पदक तालिका में आपके खिलाड़ियों की तूती बोलती है तो पूरी दुनिया उसको कवर करती है, सोशल मीडिया कवर करती है, चर्चा होती है। तो जो ये खेल, जो गेम diplomacy होती है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि उससे पता चलता है कि किसी भी राष्ट्र की जो खेल अवसंरचना इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो कितनी उन्नत हो गई है, क्योंकि खेल के लिए हमें अच्छे स्टेडियम, अच्छे जो है हमें फैसिलिटीज़, अच्छे कोच हमें चाहिए। अब इस तरह के कोच और ट्रेनर्स के लिए आपके पास अच्छा खासा फंड होना चाहिए, सरकार की नीतियों में अच्छे खासे जो है वो गेम के लिए प्लानिंग होनी चाहिए। तो ये जो चीज़ें हैं वो हमें बताती हैं कि किस तरीके से हम बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं, किस तरीके से हम चीज़ों को अपर हैंड पे लेके जा सकते हैं। तो यहाँ हमें इन चीज़ों का बड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है। अगर हम इन चीज़ों को ध्यान रख पाते हैं तो नो डाउट हमारे लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। तो गेम Diplomacy धीरे धीरे किसी भी खासतौर पे जो राष्ट्र विकसित होना चाहते हैं, जो राष्ट्र आगे प्रगतिशील होना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि जो Asian Games उसके माध्यम से भारत अपनी उभरती हुई ताकत को दिखा पाएगा, पूरी दुनिया में बता पाएगा कि हमारे खिलाड़ियों को अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही है, हमारा प्रशासन बहुत अच्छा है, हमें जो है वो अच्छे ट्रेनर हमारे पास रखने के पैसे हैं, हमारी हैसियत है, और पूरी दुनिया इस बात को बहुत ध्यान से देखती है, इसको चर्चा करती है, क्योंकि ये पॉजिटिव साइन ऑफ Diplomacy माना जाता है, यानी कि एक सकारात्मक रणनीति के रूप में इसको देखा जाता है। तो निश्चित रूप से भारत जैसा हर तरीके से, चाहे वो एनवायरमेंटल Diplomacy हो, चाहे वो स्पेस Diplomacy हो, चाहे वो वसुधैव कुटुंबकम की बात करके एक सॉफ्ट ग्लोबलाइजेशन की जो Diplomacy हो, उसमें वो अच्छा कर ही रहा है। साथ ही साथ इस क्षेत्र में भी भारत के पास बहुत संभावनाएं हैं काम करने के लिए, और ये पिछड़ी रही हैं, लेकिन अच्छी बात है कि अब हम इस पर ध्यान दे रहे हैं और हम प्रगति कर रहे हैं, क्योंकि भारत को विश्वगुरु बनने के लिए हर तरीके की Diplomacy अपनाने की जरूरत है, खासतौर पे वो जो मानवता की भलाई के लिए महत्वपूर्ण है, वो जो हमें प्रगतिशील बनाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि गेम Diplomacy को आप समझ पाएंगे, गेम Diplomacy को आप कर पाएंगे सम, और इसके माध्यम से समझ पाएंगे कि भारत किस तरह से एक प्रगतिशील राष्ट्र बन रहा है और आने वाले समय में विकसित राष्ट्र बनने के लिए हमें और किस किस तरह की Diplomacy की आवश्यकता होगी। उम्मीद करता हूं आज का एपिसोड बहुत अच्छा लगा होगा। धन्यवाद, मिलता हूं किसी अन्य एपिसोड में। Thank you.